शतीजगर्ड के सीएम भुपेश बगेल के पिता नंद कुमार बगेल को पुलिस ने मंगलवार यानी की साथ सितंबर को गरिफतार किया 86 साल के नंद कुमार बगेल पर भ्रामट समाच के खिलाफ आपत्य जनक टिपनी करने के आरोप में रायपुर में एफायार हुई थी सीएम का पिता होने के बावजूद उन्हें अरेस्ट किया गया इस पर लोग तारीफ भी कर रहे थे लेकिन इस सब के बीच सामने आई एक तस्वीर जो की चर्चा का रुख मोर दिया है इस तस्वीर में नंद कुमार बगेल पुलिस थाने में इंस्पेक्टर की टेबल पर बैट कर खाना खाते दिखाई दे रहे हैं तस्वीर सोशल मीडिया पर वाइरल है इस वोटो के वाइरल होनी के बाद सोशल मीडिया पर लोग भड़कते नजर आए कुछ ने कहा कि चलो सीएम के पिता हैं गिरिफतार तो हुए लेकिन बहुतों ने कहा कि ऐसी गिरिफतारी का क्या मतलब क्या पुलिस सभी बुजर्गों के साथ ऐसा व्याइपी बरताफ करती है 36 गर्ड के सीएम भुपेश बगैल के पिता नंद कुमार बगैल की जिस टिपणी को लेकर विवाद हुआ वे उन्होंने यूपी के लखनों में की थी इसे लेकर ब्रामर समाज में नाराजगी थी नंद कुमार बगैल के खिलाफ IPC की धारा 505 और 153 ए के तहत FIR दर्श की गई उन पर समुदायों की बीच शत्रुता, घ्रणा और वेमनस्य की भावना पैदा करने और समाज में तनाव बढ़ाने का आरोप लगाया गया है डीडी नगर थाना प्रभारी योगिता खापरडे ने बताया कि सर्फ ब्रामर समाज सुन्दर नगर से एक शिकायती पत्र मिला था कि नंद कुमार बगैल द्वारा ब्रामर समाज पर कुछ टीका टिपडी की गई है इसे लेकर 4 सितंबर को मुकदमा दर्श किया गया इस पर अगले दिन भूपेश बगैल की प्रतीक्री आई उन्होंने 5 सितंबर को कहा कि एक पुत्र के रूप में मैं उनका सम्मान करता हूँ लेकिन एक सियम के रूप में उनकी ऐसी किसी भी गलती को माफ नहीं किया जा सकता जो सार्विजनिक व्यवस्था को बिगारने वाली हो कोई भी कानून से उपर नहीं है फिर चाहे वो सियम के 86 साल के पिता ही क्यों नहों रायपुर पुलिस ने नंद कुमार बगेल को आगरा से गरिफतार किया उसके बाद पुलिस उन्हें रायपुर लेकर आई और मजिस्ट्रेट जनक कुमार हिटको की कोर्ट के सामने पेश किया गया अदालत ने नंद कुमार बगेल को रिमांड पर 15 दिन की जूडिशल कस्टिडी में भेजने के आदेश दिये उनके वकील गजेंद्र सोनकर ने दावा किया कि नंद कुमार बगेल के कहने पर मैंने जमानत अरजी दाखिल नहीं की थी अब उन्हे 21 सितंबर को फिर से कोट में पीश किया जाएगा आपके लिए खबर लिगी थी हमारे साथी अमित ने दिखते रहिए दी ललन टॉप शुक्रिया दी ललन टॉप मतलब आपकी खबरें पढ़ने का एक्सपीरियेंस बदलने वाली वेबसाइट यूट्यूब और फेस्बुक पर भौकाल काटने के बाद अब बारी है एप की ललन टॉप एप जो लॉंच होते ही कुछ ही घंतों में बन गया था नमबर वन प्ले स्टोर से एंड्रॉइड एप इंस्टॉल कीजिए और जोड़े रहिए ललन टॉप खबरों से अब एक ही जगे पर मिलेंगे पलिटिकल किस्से ललन टॉप शो चुनावी कवरिज परताल और आसान भाषा में पाईए ललन टॉप की वीडियो सबसे पहले पेस्बुक और यूट्यूब से भी पहले खबरे और वीडियो का आपको मिलेगा नोटिफिकेशन बड़ी खबर हो या फिर हो किस से सब आपके फेवरिट सेक्शन आपको हैं बताने इतना ही नहीं क्रिकेट मैच का स्कोर और इलाके में मौसम का जोर भी जानिए आज ही गूगल प्लेय स्टोर पर जाईए और दीलल और आप इस तॉल कीजिए